प्यारे दोस्तों, नमस्ते, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल में। तो देखो बच्चों, आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास सिक्स civics का चैप्टर नंबर फाइव। तो इसका नाम क्या है प्यारे दोस्तों? इसका नाम है District administration. ठीक है, तो इस चैप्टर में हमें किसके बारे में स्टडी करना है? तो जो हमारा District administration है ना, उसके बारे में स्टडी करना है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये District administration क्या है, कैसे है। तो देखो, मैं आप लोगों को सबसे पहले तो ये बताऊँ, हम लोगों ने अभी-अभी हमारे पिछले वाले चैप्टर में क्या पढ़ा था कि ये जो जिला परिषद है ना, ठीक है, जिला परिषद किसका पार्ट होता है? तो जो रूरल लोकल गवर्नमेंट सिस्टम होता है उसका पार्ट होता है, यानी कि पंचायती राज सिस्टम का। ठीक है, अब देखो यहाँ पर अगर मैं maharashtra की बात करूँ तो maharashtra में क्या है कि जो हमारा डिस्ट्रिक्ट का एडमिनिस्ट्रेशन है ना स्टूडेंट, ये मतलब ये कौन-कौन संभालते हैं? तो जो जिला परिषद है वो भी संभालते हैं और जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है वो भी संभालते हैं। तो ये जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है ना, वो किसके अंदर इंक्लूडेड है? हमारे ये District administration के अंदर ही इंक्लूडेड है। ठीक है, यानी जिले के लेवल पर जो भी एडमिनिस्ट्रेशन है, जो प्रशासन है, वो हम लोग यहाँ पर इस चैप्टर के अंदर स्टडी करने वाले हैं। ठीक है, तो कौन-कौन आते हैं इसके अंदर देखिएगा, हम यहाँ पे समझेंगे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के बारे में। आप लोगों ने सुना होगा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होते हैं, ठीक है, जिले का कलेक्टर होते हैं जो पूरा कार्यभार संभालते हैं। अभी हम इनके फंक्शंस भी देखेंगे। फिर उसके बाद chief of the district police, यानी कि जो हमारा जिले का पुलिस होता है उसमें ना एक चीफ होते हैं। ठीक है, और फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स भी होते हैं, यानी कोर्ट आप लोग जानते हो ना, कोर्ट मतलब जो न्यायालय होते हैं वो भी होते हैं। ठीक है, तो इनके बारे में हम यहाँ पे पूरा अच्छे से स्टडी करने वाले हैं। जैसे कि हमारे देश में सबसे बड़ा वाला कोर्ट क्या होता है? सुप्रीम कोर्ट, फिर उसके बाद आता है हाई कोर्ट जो राज्य में होता है, और फिर उसके नीचे आ जाता है हमारा ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कोर्ट आते हैं। ठीक है, चलिए, तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करने वाले हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर की। ठीक है, तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर क्या होते हैं? ये हेड होते हैं और District administration के, मतलब District administration के सबसे हेड कौन होते हैं? डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होते हैं। And he is appointed by the state government. And इनको कौन अपॉइंट करता है, यानी इनको कौन नियुक्त करता है? तो जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट है वो इनको नियुक्त करती है। And he has to perform from, uh, many functions, यानी इनको बहुत सारे काम करने होते हैं, यानी कि जो टैक्स वगैरह है ना, ये इनको कलेक्ट करना होता है, डिस्ट्रिक्ट के अंदर लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रहे, ठीक है, ये चीजें भी इनको देखनी होती है। जैसे कि अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो ये पूरे चार्ट के माध्यम से हम समझेंगे इनके कौन-कौन से कार्य होते हैं। तो देखिएगा, देखो एग्रीकल्चर से रिलेटेड कौन-कौन से कार्य होते हैं, तो टैक्सेस को कलेक्ट करना, ठीक है, और कोई भी लॉ है खेती को लेकर के, एग्रीकल्चर को लेकर के, तो उसको इम्प्लीमेंट करना, उसको अस्तित्व में लाना ग्राउंड लेवल पे, ठीक है, and to provide relief in case of drought and scarcity of water, यानी मान लीजिए कभी खाने की कमी हो गई, ठीक है, या फिर ड्रॉट यानी बाढ़ जैसा माहौल बन गया, सूखा जैसा माहौल बन गया, तो उस टाइम पे भी लोगों को रिलीफ प्रोवाइड करने का काम इन्हीं का होता है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर साहब का, ठीक है। फिर लॉ एंड ऑर्डर के बारे में हम देख लेते हैं। तो एस्टेब्लिश पीस इन डिस्ट्रिक्ट, यानी जो हमारी हमारी डिस्ट्रिक्ट है, हमारा जो जिला है, इसके अंदर शांति बने रहे, ये देखने का काम इनका होता है। And to maintain social harmony, यानी कि लोगों के बीच में मतलब जो सामाजिक हार्मनी है, मिल, मिल जुलता है, वो बनी रहे, ओके, इनकी जिम्मेदारी ये होती है। And to restrict unlawful assembly, impose curfew if required, यानी कि जो अनलॉफुल असेंबली है, मतलब मान लो कि किसी ने भी ऐसे अपने मन से कोई भी सभा बना ली, ठीक है, कोई भी सभा बना करके वहीं पे भाषण देने लगे, तो अगर अनलॉफुल असेंबली रहेगी तो उसको वो बंद करवा सकते हैं, ठीक है, उसको वो खत्म करवा सकते हैं, और अगर जरूरत पड़ी तो वो कर्फ्यू भी लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए अब इलेक्शन ऑफिसर में इनके क्या क्या काम होते हैं देखिएगा। To ensure smooth and conduct smooth conduct of elections, यानी कि जो इलेक्शन है वो प्रॉपरली अच्छे से हो जाए। To take necessary decision related to the electoral process, यानी जो इलेक् ये इलेक्शन का प्रोसेस है वो प्रॉपरली अच्छे से हो, इसके बारे में जो भी डिसीजन लेने होते हैं वो ले सकते हैं। And to update voters list, यानी जो वोटर की लिस्ट होती है वो अपडेट होना चाहिए, ठीक है, इसकी भी जिम्मेदारी इनकी होती है। डिजास्टर मैनेजमेंट मतलब मान लो कोई डिजास्टर है, ठीक है, तो अब उसका मैनेजमेंट करने की भी इनकी होती है जिम्मेदारी। तो देखिएगा मतलब to take quick decision during times of disaster and prevent और मिनिमाइज द डैमेज, यानी डिजास्टर के टाइम पे अगर कोई डिसीजन लेने हैं तो ये ले सकते हैं ताकि डिजास्टर से होने वाला जो नुकसान है उसको कम किया जा सके। And to give orders to the disaster management unit या फिर सेल, यानी जो डिजास्टर मैनेजमेंट यूनिट या फिर सेल होता है उसको ऑर्डर देना, ओके, ये भी कर सकते हैं। और लोगों को, जो भी लोग अफेक्टेड हैं उस डिजास्टर से, ठीक है, उनको वापस से रिहेबिलिट, यानी कि रिहेबिलिटेट है ना, इसका मतलब क्या होता है कि वापस से उनको सामान्य जीवन जीने जीवन जीने का अवसर प्रोवाइड करना, मतलब उनको उसमें हेल्प करना। So these all are the functions of district collector. Okay, I hope so आपको समझ में आ गया होगा। Let's see the next one, tehsildar. ठीक है, देखो तहसील, हर तहसील में क्या होता है ना, एक तहसीलदार होते हैं, ठीक है। जैसे मान लो अगर जमीन को लेकर के भाई भाई के बीच में या फिर कोई भी कहीं पर भी झगड़ा हो रहा है जमीन वगैरह को लेकर के, तो वो कहाँ पर पहले जाते हैं, तहसीलदार के पास जाते हैं, तहसीलदार उसका निपटारा करते हैं, उसकी उसका समाधान करते हैं, ठीक है। आइए समझते हैं। तो there is a tehsildar for for every taluka या फिर tehsil. As a judicial officer he give judgement to resolve conflicts at the local level, यानी कि लोकल लेवल पे कोई झगड़ा हो रहा है तो उसको वो सुलझा सकते हैं। The tehsildar has the responsibility of maintaining peace and order in the taluka, मतलब उनके तालुका में uh, जो पीस मतलब शांति जो है वो बनी रहे, ये देखने की जिम्मेदारी इनकी होती है, ठीक है। क्लियर हुआ? इतनी बातें समझ में आई कि नहीं आप सभी लोगों को? आई होप तो समझ गए होंगे, ठीक है। अच्छा ये चार्ट समझ लो, देखो, यहाँ पर District administration के अंदर कौन कौन से लोग जो है वो आते हैं। तो सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जो अभी अभी हमने पढ़ा, फिर उसके बाद कौन आएँगे? डेप्यूटी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर सुनो ध्यान से। डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होते हैं, फिर डेप्यूटी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर भी होते हैं, समझे? और उसके बाद यहाँ पे तहसीलदार होते हैं, इनके बारे में हमने पढ़ा, फिर यहाँ पे तलाठी आ जाएगा और सबसे नीचे आता है पुलिस पाटिल, ठीक है? तो उसके बाद वहाँ पे दूसरे तौर पे देख लीजिएगा सुप्रिटेंडेंट ऑफ़ पुलिस, ये सबसे ऊपर होते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, फिर उसके बाद डेप्यूटी सुप्रिटेंडेंट ऑफ़ पुलिस होते हैं, अगर ये ना रहे तो इनका काम ये करेंगे, फिर उसके बाद पुलिस इंस्पेक्टर होते हैं and then police sub inspector, ठीक है। तो इस प्रकार से ये पूरा डिस्ट्रिक्ट का जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो चलता है, एक के ऊपर एक है, ठीक है, ऐसे। तो आइए अब हम बात करते हैं यहाँ पर chief of the district police, ठीक है, जो हमारा डिस्ट्रिक्ट पुलिस है उसका चीफ, ठीक है, कौन होता है, देखो maharashtra की अगर हम बात करें so there is a superintendent of police at every district headquarters, यानी हर एक डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में कौन आ, कौन रहता है? सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, यानी कि जो मेन रहते हैं, जो जिले के स्तर पर काम करते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, ठीक है, वो क्या होते हैं? वो चीफ पुलिस ऑफिसर होते हैं डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। वो क्या करते हैं? वो जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होते हैं ना उनकी हेल्प करते हैं। किसमें हेल्प करते हैं? कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रहे, पीस यानी कि शांति बनी रहे डिस्ट्रिक्ट के अंदर, इसमें वो हेल्प करते हैं। कौन हेल्प करते हैं? सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, याद रखिएगा। देखो पुलिस कमिश्नर अलग होते हैं और सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस अलग होते हैं, ओके। तो सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस जो है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे काम करते हैं, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर की मदद करते हैं कि कैसे डिस्ट्रिक्ट के अंदर लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रहे, ठीक है। और फिर यहाँ पे हम समझते हैं इन द सिटी, यानी कि शहरों के अंदर कौन होते हैं? पुलिस कमिश्नर होते हैं, जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है? लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने की होती है सिटी के लेवल पे, और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, ठीक है, याद रखिएगा। ओके, यहाँ पे देखो सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस जो है वो पुलिस यूनिट की पूरी इंस्पेक्टिंग यानी कि जांच कर रहे हैं, देख रहे हैं, अच्छे से निरीक्षण कर रहे हैं इनका, ठीक है। आइए प्यारे दोस्तों अब हम बात करते हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स की, ओके। जैसे कि देखो हमारे संविधान ने, यानी कि जो हमारी आ, कौन है, हमारा जो संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन है। कॉन्स्टिट्यूशन नहीं जानते हो ना, कोई बात नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन आप जब सेवन स्टैंडर्ड में जाओगे ना वहां पे आपको पढ़ने के लिए मिल जाएगा। अभी मैं आपको बता देती हूँ शॉर्ट में। देखो संविधान क्या होता है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है। जैसे कि देखो हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि सोसाइटी के रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, ठीक उसी प्रकार से हमारे देश में भी कुछ नियम और कानून है, ठीक है। तो वो सारे नियम एंड कानून का जो लिखित प्रारूप है स्टूडेंट, उसी को क्या कहा जाता है? संविधान, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से जाना जाता है। कॉन्स्टिट्यूशन को हम लोग पूरा डिटेल में पढ़ेंगे हमारे अगले क्लास में, यानी कि क्लास सेवन्थ में, ठीक है। अभी बस आप इतना समझो। तो जो हमारा संविधान यानी कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है ना, उसने इंडिपेंडेंट जुडिशरी सिस्टम को भी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इंक्लूड किया हुआ है। यानी कि हमारे देश में क्या है, न्यायालय यानी कि जुडिशरी सिस्टम होता है, ठीक है, जहां पर लोगों को क्या दिया जाता है, न्याय दिया जाता है, उनको जस्टिस दिया जाता है। तो आइए हम समझते हैं, the courts are the district level have to perform the function of resolving disputes, delivering judgments and ensuring that the conflicts are resolve at the earliest. यानी कि देखो जो हमारे कोर्ट्स है ना, वो अलग अलग लेवल पे होते हैं। सबसे पहले एक सबसे हाई कोर्ट होता है, ठीक है, मतलब सुप्रीम कोर्ट के नाम से जाना जाता है, वो हमारा पूरा नेशनल लेवल पे। फिर उसके बाद जो हमारे ये होते हैं, कौन होते हैं हमारे जो ये राज्य अलग अलग स्टेट्स होते हैं, वहाँ पे क्या होता है, हाई कोर्ट होता है। फिर उसके नीचे आता है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होता है। तो ये जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स है ना स्टूडेंट, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे काम करते हैं, ठीक है, तो अगर अगर कोई भी परेशानी है, किसी के बीच में झगड़ा विवाद है, तो वो लोग यहाँ पर जाते हैं लोकल लेवल पे, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, वो उस बारे में जजमेंट दे सकते हैं, न्याय कर सकते हैं, ठीक है, और जो भी उनकी परेशानी है उनको वो सुलझा सकते हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, ठीक है। The constitution of India has established an independent judiciary system, मैंने आपको बता ही दिया है ना। At the apex that system is the Supreme Court. सबसे ऊपर, सबसे उच्चतम शिखर पे कौन आता है, सुप्रीम कोर्ट आता है हमारे भारत का। एंड then उसके नीचे क्या आता है प्यारे बच्चों, हाई कोर्ट आ जाता है। एंड उसके बाद आपके आते हैं लोअर कोर्ट्स। समझ में आया? देखो अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो सबसे पहले हमारा आएगा सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, फिर इसके नीचे आपका आ जाता है प्यारे बच्चों हाई कोर्ट, ठीक है, और इसके नीचे आते हैं जो लोकल कोर्ट्स होते हैं वो, जैसे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हमने देखा था, और ये देखो तालुका कोर्ट और ये रेवेन्यू कोर्ट, ये सभी कोर्ट होते हैं, ठीक है। आओ जरा मैं आपको कोर्ट के बारे में कुछ बातें बताऊँ, ओके। पहले ये समझ लो, देखो कोर्ट में होता है क्या है, डिस्ट्रिक्ट लेवल की मैं बात कर रही हूँ, यहाँ पर ना एक तो हमारे जज रहेंगे, चीफ डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं, और भी कुछ जजेस होते हैं, बराबर। तो इनका मेन फंक्शन क्या होता है कि वो क्या करे, जो भी अलग अलग केसेस हैं उनको वो सुलझाएँ डिस्ट्रिक्ट लेवल पे और फाइनल जजमेंट दें, यानी कि फैसला करें, ठीक है। अच्छा, अगर ऐसा हुआ कि मान लो कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में कोई फैसला सुनाया गया और उससे अगर लोग सेटिस्फाई नहीं है तो वो क्या कर सकते हैं, हाई कोर्ट में उसके लिए अपील दायर कर सकते हैं कि हम इनसे संतुष्ट नहीं है, इस केस की वापस से समीक्षा की जाए, ऐसे करके वो कह सकते हैं। तो देखो यहाँ पे वही लिखा है कि one can one can appeal against the judgment of the taluka court in the district court. अच्छा, यहाँ पे तालुका कोर्ट की बात की गई थी, ठीक है ठीक है, मैं आपको बताती हूँ, मैंने वो गलती से हाई कोर्ट बोल दिया था, ठीक है। यहाँ पे तालुका कोर्ट है, मान लीजिए तालुका कोर्ट में कोई भी जजमेंट दिया गया तो अगर वो उससे संतुष्ट नहीं है तो फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में याचिका दायर कर सकते हैं, ठीक है, समझ आया। अब आओ जरा ये कोर्ट के बारे में, कोर्ट के बारे में हमें पूरा अच्छे से पढ़ना है क्लास एट में, ठीक है। तो अभी यहाँ पर थोड़ा सा इसके बारे में आपको आ, एज ए इन्फॉर्मेशन बता देना चाहती हूँ। देखो जैसे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में क्या होता है, एक तो हमारे सिविल जज होते हैं, दूसरे हमारे सेशंस जज होते हैं, ठीक है। तो ये किसके लिए होते हैं, for civil cases. Civil cases में क्या होता है, जैसे मान लो किसी का घर का कुछ विवाद चल रहा है, किसी में प्रॉपर्टी को लेकर के झगड़ा हो गया, या फिर किसी में खेत को लेकर के झगड़ा हो गया कि नहीं ये मेरा इतना मेरा इतना तेरा, ठीक है। तो ऐसे वाले जो केसेस होते हैं ना, यानी जो बहुत ज़्यादा गंभीर केसेस नहीं होते हैं, तो उनको सुलझाने के लिए ये वाले जज काम आते हैं सिविल केसेस के लिए। लेकिन अगर क्राइम वाले केसेस हो जाएंगे फॉर क्रिमिनल केसेस, तो यहाँ पे ये सेशन जज होते हैं, ठीक है। किसी ने किसी का मर्डर कर दिया, ठीक है, कुछ हो गया, तो इस केस में यहाँ पर ये वाले जो जज है वो फैसला देते हैं, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करने वाले हैं प्यारे बच्चों किसकी, तो डिजास्टर मैनेजमेंट की। एक बात बताऊं, जैसे देखो ये जो डिजास्टर होते हैं ना, ओके, ये बता करके कभी आते नहीं है, ठीक है। जैसे मान लो अगर कहीं पे भूकंप आया तो भूकंप ने सबसे पहले बताया था क्या कि अभी भूकंप आएगा, ऐसा कुछ मतलब नहीं ना। ये क्या होता है, अचानक से ये सारे जो डिजास्टर हैं वो आ जाते हैं, ठीक है प्यारे बच्चों। तो देखिएगा, तो डिजास्टर का मैनेजमेंट करना भी बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि अगर आप पहले से तैयारी नहीं रखोगे तो फिर क्या होगा। जैसे हमारी फैमिली में ही देख लो ना, हम क्या करते हैं, जो भी कमाते हैं उसमें से कुछ पैसा सेव करके रखते हैं। क्यों सेव करके रखते हैं? क्योंकि कह, आप लोगों ने सुना होगा अपने फैमिली मेम्बर्स को कहते हुए कि और पैसा हमें क्या करना चाहिए, सेव करके रखना चाहिए, क्योंकि किसी को पता नहीं, कोई भी आफत कोई भी परेशानी कभी भी आ सकती है, ठीक है। तो इसीलिए हम क्या कर सकते हैं, उस विषम परिस्थिति में, यानी जब हमारा ऐसा सिचुएशन आए, कभी कोई परेशानी आ जाए, तो उस टाइम पे वो जो रखे हुए पैसे हैं वो काम आते हैं, ठीक है। तो जैसे हम अपने फैमिली में मैनेजमेंट करके रख रहे हैं, ठीक उसी प्रकार से जो हमारी गवर्नमेंट है वो डिजास्टर का मैनेजमेंट भी करके रखती है, ठीक है। अलग से सारी चीज़ें पहले से रख दी जाती हैं ताकि अगर कोई ऐसी आपदा आ जाए तो उस टाइम पे हेल्प हो सके, ठीक है। तो देखो प्यारे दोस्तों, आइए हम समझते हैं जरा डिजास्टर के बारे में। तो अलग अलग टाइप के डिजास्टर होते हैं, जैसे कभी फ्लड आ गया, बाढ़ वगैरह बहुत खतरनाक सा है ना, फायर आग लग गई, क्लाउड बर्स्ट बहुत ज़्यादा बारिश आ रही है, ठीक है, साइक्लोन आ गया, साइक्लोन आपको पता है ना ऐसे, ऐसे आता है हमारे सी के अंदर, ठीक है, अर्थक्वेक आ गया, लैंडस्लाइड यानी कि जो लैंड है वही खिसक गया, ठीक है। तो ये सारे, या फिर ये भी हो सकता है राइट्स हो सकता है, बॉम्ब ब्लास्ट हो सकता है, है ना। तो ये सारे जो है ये आपके अलग अलग जो ये होते हैं डिजास्टर होते हैं, उनके नाम दिए गए हैं, ठीक है। देखो जो डिजास्टर है ना, एक तो वो प्राकृतिक भी हो सकते हैं, यानी कि आप लोगों ने साइंस में पढ़ा होगा नेचुरल डिजास्टर और मैन मेड डिजास्टर, ठीक है। नेचुरल डिजास्टर क्या होते हैं प्यारे बच्चों, जो नेचर के द्वारा आते हैं। जैसे अगर मैं बात करूँ, किसकी बात करूँ, अर्थक्वेक की, तो ये नेचर के द्वारा आते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूँ बॉम्ब ब्लास्ट की, तो ये किसने क्रिएट किया है प्यारे दोस्तों, ये इंसानों ने क्रिएट किया है, है ना। बॉम्ब ब्लास्ट कौन करता है, तो ये मैन मेड हो जाते हैं। तो ये सारे डिजास्टर हमें देखने के लिए मिलते हैं। तो देख रहे हो यहाँ पर ये सारे तो आपके प्राकृतिक बताए गए, देखो यहाँ से यहाँ तक तो आपके प्राकृतिक है, लेकिन अब देखो रायट्स यानी कि कहीं पे दंगा हो गया, दंगे फसाद होते रहते ना हमारे देश में, बॉम्ब ब्लास्ट हो गया, breaking of a dam, dam ही टूट गया, ठीक है, या फिर एपिडेमिक्स यानी कि कोई महामारी आ गई, जैसे अभी कोरोना आया था, ठीक है। तो ये सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। सो दिस डिजास्टर लीड, तो इसकी वजह से क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में ह्यूमन लाइफ यानी कि इंसान मरते हैं, displacement of people beside the tremendous financial loss, और बहुत सारा फाइनेंशियल लॉस भी होता है, और डिस्प्लेसमेंट होता है लोगों का, लोग एक जगह से एक जगह से दूसरी जगह पर जाते हैं, है ना। Therefore the issues of rehabilitation become important. Disaster management is a process which enables one, देखो आपको बताती हूँ, ये डिजास्टर की वजह से बहुत सारा लॉस होता है, इसीलिए इसको मैनेज करना, इसको अच्छे से मैनेज करना, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, right. So disaster management हाँ, कहाँ पर थे हम? यहाँ पर थे। देखो डिजास्टर मैनेजमेंट क्या है, ये एक प्रोसेस है जो हमें क्या प्रोवाइड करता है, enable one to face disaster in a scientific manner, okay, scientific and organised manner. यानी आपको एक बात बताऊँ, अगर आप पहले से तैयारी किए रहोगे ना डिजास्टर की, ठीक है, जैसे आप लोगों को पढ़ाया जाता है कि जब अर्थक्वेक आए तो टेबल के नीचे छुप जाओ, कहीं पे जाकर के छुप जाओ, ठीक है, ताकि आपका सिर बच जाए, आप बच पाओ। तो ये सब क्या हो रहा है, आपको पहले से तैयार किया जा रहा है ना वो डिजास्टर के मैनेजमेंट के लिए, राइट, ठीक है। तो वही डिजास्टर का जो मैन-, डिजास्टर मैनेजमेंट है वो हमें कैपेबल बनाता है, अ, डिजास्टर को फेस करने के लिए। अगर हमारी पहले से तैयारी नहीं रहेगी तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा, ठीक है। डिजास्टर को हम रोक तो नहीं सकते बट उससे बचाव तो कर सकते हैं ना, that is your disaster management, okay. समझ में आया आप सभी लोगों को? अच्छा, अब तो देखो, अब जो है टेक्नोलॉजी इतनी आगे बढ़ चुकी है कि हमें पहले से ही पता चल जाता है कि कहाँ पर कौन सा तूफान आने वाला है। अगर कोई साइक्लोन आने वाला रहता है ना, पहले से हमारे वैज्ञानिक लोग पता लगा लेते हैं कि यहाँ पर तूफान आने वाला है, ये क-, कितनी स्पीड से है, कब तक कहाँ कहाँ पे पहुंचेगा, सारा टाइमिंग वगैरह सब कुछ बता देते हैं। तो इससे भी बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाती है, है ना। प्रायर इन्फॉर्मेशन, पहले से इन्फॉर्मेशन मिल जाता है, राइट। तो सिस्टम क्या करता है, अगर कोई फ्लड आने वाला है, कोई भी तूफान आने वाला है, उसका पहले से पता लगा लेता है और इससे और हमें प्रिपेयर, प्रिपरेशन करने में हेल्प हो जाती है। हम तूफान को रोक तो नहीं सकते लेकिन उससे बचाव की प्रक्रिया कर सकते हैं। जैसे मान लो साइक्लोन आने वाला है तो सरकारें क्या कहेंगी, यहाँ से आप सभी लोग हट जाइए, दूर चले जाइए, ठीक है, क्योंकि इतने बज के इतने मिनट पर स-, <laughs> जो साइक्लोन है वो आपके एरिया तक पहुँच जाएगा। तो लोग क्या करते हैं, उस टाइम तक वो जगह को खाली कर देते हैं। इससे क्या होता है, मतलब लोगों के मान लो घर उजड़ गए पर उनकी जान तो बच जाती है, उनके जो सामान होते हैं वो भी वो लोग हटा लेते हैं। तो ये सारी, अ, जो, अ, परेशानियाँ हैं, मतलब जो, अ, जो नुकसान होने वाला है उसको हम जरूर कम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें यहाँ पर होती हैं, बराबर। अच्छा, अब मैं आप लोगों को एक और बात बताना चाहती हूँ। This is the very important, very very important, मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों के लिए है। देखो प्यारे बच्चों, डिजास्टर का हमें कुछ पता नहीं, कभी भी आ सकता है। इसीलिए जो हमारे इमरजेंसी के नंबर होते हैं, जैसे कि पुलिस का नंबर, फायर ब्रिगेड का नंबर, ठीक है, और किसका नंबर, हॉस्पिटल का जो एम्बुलेंस होता है, इन सभी चीजों का नंबर आपको आपके पास होना चाहिए। आप लिख करके कहीं पर भी रखो जरूर। देखो किसके किसके, पुलिस के, फायर ब्रिगेड के, हॉस्पिटल्स के, या फिर जो ब्लड बैंक्स होते हैं जहाँ पे ब्लड डोनेट की, डोनेट किया जाता है, तो ये जो नंबर्स है ना वो आप लोग जरूर इसको लिख करके अपने पास रखिए या फिर कहीं पर भी अपने घर में रखो ताकि इमरजेंसी में वो काम आ सके। क्योंकि अचानक से फिर हमारा दिमाग नहीं काम करता, कहीं पे आग लग गई, अब ऐसे कंडीशन में क्या करोगे, अगर आपके पास फायर ब्रिगेड का नंबर है तुरंत के तुरंत फोन मिलाओगे एंड फायर ब्रिगेड हाजिर, और आप, अ, वो आग से होने वाले नुकसान से बच, मतलब बचा सकते हो कई सारे लोगों को। So this is very important, ठीक है, है ना। ये चैप्टर में इंपॉर्टेंट पार्ट में यही बोलूंगी क्योंकि ये आपके काम आएगा, ठीक है, और भी बाकी सारी चीजें काम आएंगी, एज एन नॉलेज आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब हम, अब हम यहाँ पर बात करने वाले प्यारे बच्चों कुछ पैटर्न की, जैसे कि लखीना पैटर्न हो गया, दलवी पैटर्न हो गया और फिर यहाँ पर है हमारा चहांदे पैटर्न। अब ये सब कुछ क्या है, है ना? आप सोच रहे होंगे ये पैटर्न पैटर्न क्या बोले जा रहे हो। तो प्यारे बच्चों ये लखीना पैटर्न जो है मैं आपको बताती हूँ। जैसे देखो जो हमारे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हैं, जो भी हमारे एडमिनिस्ट्रेशन में थे, तो बहुत सारे उन लोगों ने क्या किया, अपने हिसाब से बदलाव किए, ठीक है। जैसे उनको कुछ सिस्टम अच्छा नहीं लग रहा था, लोगों को डिले हो रहा था, तो इस वजह से उन्होंने क्या किया, अपने कामकाज करने के तरीके में कुछ बदलाव किए और उस बदलाव की वजह से जब उनको उसमें सफलता मिली, ठीक है, पूरा मैनेजमेंट में जब सफलता मिली तो उसी को उनके नाम पे ये पैटर्न के नाम से मतलब लिख दिया गया, ठीक है। तो देखो जैसे लखीना पैटर्न, अब ये क्या थे, ये ना अहमदनगर के, देखिएगा यहाँ पे लिखा होगा, मैं आपको बताती हूँ, ये डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे अहमदनगर के, ठीक है। तो इन्हीं के नाम पर, इनका नाम क्या था मैं आपको बताऊँ, अनिल कुमार लखीना, जिन्होंने ना एक मतलब सिस्टम चालू किया था, एक रिफॉर्म लेकर के आए थे वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के तौर पे, ठीक है। तो उसी को लखीना पैटर्न के नाम से जाना जाता है। तो इन्होंने क्या किया देखिएगा, standardisation of work procedure, stating rules in simple language, यानी कि जो इनके कामकाज करने का तरीका है उसको स्टैंडर्डाइज <laughs> मतलब किया। और देखो देखेंगे यहाँ पे तो क्या है, जैसे रूल्स एंड रेगुलेशंस है ना, वो लोगों को सिंपल भाषा में समझाया जाए, ये सारी चीज़ों की व्यवस्था भी इन्होंने की, ठीक है। तो एडमिनिस्ट्रेशन में इनके हिसाब से चेंजेस किए गए, राइट। और इन्होंने देखो सिंगल विंडो सिस्टम भी शुरू किया था, ताकि लोगों को, लोग जो भी काम कराने के लिए आप आ रहे हैं, मतलब आ रहे हैं, उनका जो कंप्लीटेड मतलब इनका जो वर्क, वर्क है वो एक ही छत के नीचे हो पाए, ठीक है। तो इन्होंने सिंगल विंडो सिस्टम को भी आ, मतलब चालू किया था, शुरुआत किया था, ठीक है, लोगों की भलाई के लिए। तो वो जो सिस्टम है अनिल कुमार लखीना ने जो चीज़ें बनाई थी, जो सिस्टम बनाया था, उसी को लखीना पैटर्न के नाम से जाना जाता है, ठीक है। बस आपको इतना, ये बस नॉलेज के लिए आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। आपसे क्वेश्चन नहीं पूछेगा इसके बारे में। दलवी पैटर्न क्या है, तो यही दलवी जो थे, दलवी जी, जैसे ये किस पे काम कर रहे थे, जीरो डिले बेसिस पे काम कर रहे थे, मतलब लोगों का जो काम है ना वो तुरंत के तुरंत होना चाहिए। जैसे होता है ना कि जो ऑफिस की फाइल है, मतलब जो फाइल है ना वो पूरे टेबल पे इतनी इतनी लंबी लंबी हो जाती है, इतनी बड़ी इकट्ठी हो जाती है। तो इन्होंने इस पे काम किया कि कोई भी काम हम कल के लिए नहीं छोड़ेंगे, जो काम है हम उसको फटाफट से उसका निपटारा करेंगे, ठीक है। और इसकी वजह से बहुत सारी चीज़ें जो है वो अच्छी हुई, तो इसीलिए इस पैटर्न का भी नाम दे दिया गया दलवी पैटर्न, ठीक है। अब इनका नाम क्या था, आओ मैं जरा इनका नाम बताऊं आप लोगों को। तो इनका नाम था श्री चंद्रकांत दलवी, ठीक है। तो जब ये डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे ना पुणे डिस्ट्रिक्ट के, तो और इन्होंने वो वाला सिस्टम लाया था। देखो ये किस पे काम कर रहे थे मैं आपको बताती हूँ। जीरो पेंडेंसी पैटर्न, यानी कि कुछ भी हम पेंडिंग पे नहीं छोड़ेंगे, जो करना है हम करेंगे, मतलब तुरंत के तुरंत करेंगे, ठीक है। देखो यहाँ पे लिखा है the objective of the reform was to speed up decision making by ensuring that files were not allowed to stock up। मतलब जो फाइल्स है ना उसको कलेक्ट नहीं करना है, स्टेक अप मतलब उसको इकट्ठा नहीं करना है, तुरंत के तुरंत काम करते जाना है, ठीक है। जीरो पेंडेंसी पे ये काम कर रहे थे, राइट। तो इससे क्या हुआ कि जो वर्क मतलब जो एडमिनिस्ट्रेशन का काम है वो एफिशिएंसी के साथ और स्पीड अप उसमें स्पीड यानी कि गतिशीलता आई, तो इसीलिए उस पैटर्न का नाम पड़ गया तलवी पैटर्न। अब चहांदे पैटर्न हम समझ लेते हैं। सो चहांदे पैटर्न किसके नाम पे रखा गया? तो डॉक्टर संजय चहांदे थे, जो डिविजनल कमिश्नर थे कहाँ के, नासिक के, है ना। तो इन्होंने भी कुछ रिफॉर्म किए थे, राइट, तो जिसको हम लोग चहांदे पैटर्न के नाम से जानते हैं, बराबर। तो इन्होंने क्या किया था, देखिएगा इस पैटर्न के अंदर क्या हुआ था कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है और जो लोकल पीपल है, जो लोग हैं, उनके बीच का जो गैप है ना, जैसे हमारा जो एडमिनिस्ट्रेशन है और जो हम, और जो हमारे लोकल पीपल है, ठीक है, उनसे एडमिनिस्ट्रेशन का सीधा कुछ कॉन्टेक्ट हो नहीं पाता, ठीक है, तो उस गैप को कम कम करने का काम इन्होंने किया था। ओके, एंड और क्या क्या किया था, और आप यहाँ पे देख सकते हो इन्होंने देखो ग्रामस्थ दिन का भी विलेजर्स डे, ये भी इन्होंने शुरुआत की थी। इसमें क्या होता था कि एक पर्टिकुलर डेट फिक्स रहता था, दिन फिक्स रहता था। इस दिन क्या होता था, जो एडमिनिस्ट्रेशन के ऑफिशियल्स थे वो जाते थे गांव-गांव में, फिक्स रहता था कि इस गांव में इस दिन जाना है, और जा करके फिर वहाँ पे लोकल लोगों, लोगों से बात करते थे, उनकी परेशानियों को समझते थे, सारी चीज़ें करते थे, ठीक है। तो इसीलिए इस वाले पैटर्न को क्या कहा जाता है, चहांदे पैटर्न के नाम से जाना जाता है। तो इन्होंने ये तीनों जन ने बहुत अच्छे अच्छे रिफॉर्म किए, इसीलिए तो इन्हीं के नाम पे वो पैटर्न भी बन गया, ठीक है। और इस हिसाब से ये एक केस स्टडी का जो मतलब केस स्टडी का मुद्दा बन गया। तो जो भी I S, I S, I P S वगैरह बनते हैं ना, ये वो इनके पैटर्न के बारे में पूरा अच्छे से केस स्टडी इसको पढ़ते हैं, और तब जाके एग्जाम में भी ऐसे सवाल पूछे जाते हैं I P S, I S वाले, ठीक है, एग्जाम में। तो यहाँ पर ये चैप्टर होता है प्यारे बच्चों समाप्त। अब उसके बाद आता है इसका एक्सरसाइज। एक्सरसाइज का वीडियो आपको मिल जाएगा हमारे क्वेश्चन आंसर वाले प्लेलिस्ट में जा करके देख लेना, ठीक है। तो आपका सारी चीजें कंप्लीट हो चुकी है, geography, history and this civics, ठीक है। तो पढ़िए अच्छे से, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, चलो बाय बाय एवरीवन।